मीनो चिडिया की दो बेटिया थी जिनका नाम तीना और मीना था बड़ी बेहन तीना अपनी छोटी बेहन से बहुत प्यार करती थी परन्तु छोटी बेहन अपनी बेहन से हमेशा जित करती रहती और वे हमेशा उससे लड़ाई करती रहती वे दोनों अब बड़ी हो गई थी और मीनो चिडिया को उन दोनों की शादी की फिकर होने लगी थी फिर एक दिन तीनोंवा बेटियां एक जगा पर बेटी हुई थी तभी एक कवी उनके पास आती है मीनो मैं दूसरे जंगल से आ रही हूँ और वहाँ मैंने एक चिला देखा है वे बहुत जादे खुब्षूरत और अमीर है उसके तो अपनी एक अंगूर की बेल भी है मैं तो क्लती हूँ तुम अपनी बड़ी बेटी की शादी उस चिले से कर दो पिरिया बेहन यही चिंता तो मुझे खाए जा रही है अगर भी चिला अच्छा है तो मुझे कोई भी एतरास नहीं है और वे उस चिले का अपना एक अम्रूत का बाग है और उसकी अंगूरों की बेल भी है आंटी तो क्या उन बेलों पे अंगूर भी लगते हैं हो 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 तो क्या अंगूर के बेर पर बेरियां लगेंगी बहुत ही मीठे और स्वारिष्ट अंगूर होते हैं वो पिरिया बहन आप पाथ चलाएं मेरी बड़ी बेटी अपने घैकी हो जाए तो फिर मैं छोती बेटी के बारे में भी सोचेंगी तीनो बेटी जब बेटियां जवान हो जाएं तो माँ बाप को उनकी शादी की चिंता होती ही है अच्छा आप मैं चलती हूँ फिर पिरिया को भी वहां से चली जाती है और चिडियां को वे परिवार भी वहां से अपने घर चला जाता है मा मेरी कब से इच्छा है कि मेरी अपनी एक अंगूरों की बेल हो आप उस चड़े से मेरी शादी कर दे बड़ी की शादी बाद में कर दे ना मा अरे शरम करो मैं पहले बड़ी की ही शादी करूँगी और उसके बाद तुम्हारी शादी करूँगी बड़ी बहन की होते हुए तुमने ये कैसे सोच लिया कि तुम्हारी शादी पहले हो सकती है बड़ी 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 बस हर समय आप बड़ी बड़ी ही करते रेती हैं ऐसा लगता है मैं तो आपकी बेटी हुई ही नहीं छोती आप मम्मा को परिशान ना करें बड़े जो भी फेसला करते हैं वे ठीकी होता है परन्तु छोटी अपना मुझ उसी गरफ करकर नराज होकर सो जाती है सुबा हो जाती है और दोनों भेने जेंगल में अपने लिए भोजन डूनने निकल जाती है बड़ी अगर आप सच में मुझसे प्यार करती हैं तो आप ममा से बात करें कि वे उस चिड़े की शादी मुझसे कर दें छोटी ममा नहीं मानेंगी उन्होंने एक बार जो फेसला कर दिया वे वो ही करती हैं वो मेरी बात भी नहीं सुनेंगी अरे तुम्हारी अपने ही नियत खराब है मैं भी देखती हूँ ये शादी कैसे होती है मैं जाकर पिदी आंटी से बात करूँगी ममा ममा आप उस चिड़े से छोटी की शादी कर दें मेरी शादी तो हो जाएगी परन्तु आप उस चिड़े से छोटी की शादी कर दीजी अरे परन्तु बड़ी की होते हुए छोटी की शादी कैसे कर दो मैं ऐसा नहीं कर सकती ममा छोटी मुझसे बहुत जाड़ा नराज है और मैं उसे नराज नहीं देख सकती इसलिए आप उसकी शादी पहले कर दीजिए प्लीज ममा प्लीज ठीक है तुम इतना के रही हो तो मैं तुम्हारी बात मान ही लेती हूँ फिर क्या था मीनुचिडिया मान जाती है और फिर कुछ दिनों में ही उस चिड़े के साथ छोटी की शादी हो जाती है वे चिड़ा छोटी को वहां से लेकर अपने घर चला जाता है अरे मीनुचिडिया तुम बिलकुल चिंता मत करो अब मैं तुम्हारी इस बड़ी बेटी के लिए भी कोई अच्छा रिष्टा डूंडूंगी जो कि इसके लिए बहुत अच्छा हो अरे हाँ पिरिया मुझे बिलकुल चिंता नहीं है जैसे तुमने मेरी चोटी बेटी की शादी करवाई है वैसे ही तुम मेरी बड़ी बेटी का में खयाल रखोगी पती जी पिरिया अँटी ने कहा था कि आपके कोई बड़ी इसी अंगूरों की बेल है जिसमें बहुत जादा मीठे मीठे अंगूर लगे हुए है चलिए जल्दी से मुझे बे अंगूरों की बेल दिखा लाइए अरे किस मूर्ख ने तुम से ये सब कहा है मेरी तो कोई भी अंगूरों की बेल बेल नहीं है अरे हाँ मेरे दोस्त की एक अंगूर की बेल थी परन्तु अब तो वेवी सोक चुकी है इसका मतलब पिरिया आंटी ने हमसे जूट काया था कि आपकी अंगूरों की बेल है और बहुत बड़ा अमरूद का बाग भी है अरे एक बात बताओ तुमने शादी मुझसे की है या फिर अंगूरों की बेल और अमरूदों के बाग से तुमने शादी मुझसे की है ना चुप कर जाओ अब और फजूल की बातें मत करो अभी शादी को एक दो दिन ही हुए थे के दोनों में लडाईयां शुरू हो जाती है अरे जाओ मेरी लिए जेंगल से कुछ भोजन डून कर लाओ क्या मैंने तुमें घर में बिठाने के लिए तुम से शादी की थी अरे आप मेरे पती हैं आप दे मेरे साथ चलिए हम मिलकर भोजन डून डूनेंगे अरे नहीं नहीं मैं कहीं नहीं जा रहा मेरे दोस्त मुझसे घर में मिलने आ रहे हैं तुम ही जाओ और मेरे लिए अच्छा सा बोजन ढूंड के लाना कभी दो उल्लू उस चड़े के घर में आते हैं ही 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 दोस्त भावी तो कमाल है कमाल भाई कहां से ढूंड के लाया है ऐसा चोकस पीस हमें तो नहीं मिलता हा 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 अरे वाह तेरे तो मज़े आ गए दोस्त फूटी कोड़ी जेब में नहीं थी और इतनी सुंदर चड़िया से शादी करनी वाह भई वाह अरे ये केसे लोगों से दोस्ती है आपकी ये आपके सामने आपकी पत्नी को कितना गंदा गंदा बोल रहे हैं और आप इन्हें कुछ भी नहीं बोल रहे हैं अरे तुझे एक बार कहा समझ में नहीं आता क्या थपड़ लगाऊंगा एक जा जाके मेरे लिए भोजन ले करा अपने पती का ऐसा सोभाव देखकर बहुत ज़्यादा दुकी हो गई थी फिर कुछ दुनों में मीनू चिडिया अपनी बड़ी बेटी की शादी भी एक अच्छे से चिड़े से कर देती है वे चेड़ा उस जंगल में ही रहा करता था मा मेरा घर इसी चेड़ में दोसी दरफ है तो आपका जब धीमन करें आप अपनी बेटी से मिलने के लिए मेरे घर आजाये करिएगा वे भी घर आपका ही तो है फिर वे चिड़ा भी टीना को ब्याकर अपने पास ले जाता है तीना मैं इतना अमीर तो नहीं परन्तु मेरे पास जो कुछ भी है वो सब कुछ हम दोनों का है मेरी माने मुझे ये खेट दिये थे इसमें ही मैं बीज लाल कर अपनी खेटी करता हूँ और इससे ही अपना गुजारा करता हूँ मुझे आप बहुत जादा अच्छे लगे और आज से आप अकेले नहीं है हम दोनों मिल बाट कर काम क्या करेंगे तीना बहुत जादा खुश थी फिर ऐसे ही दिन गुजरते गए परन्तु मीनुचिडिया अपनी दोनों बेटियों से नारास थी अरे ना जाने कितने दिन हो गए परन्तु मेरी बेटिया तो मुझे से मिलना ही नहीं आई आज बस बहुत हो गया मैं अब इन दोनों से जाकर मिलूँगी देखो तो मेरी बेटिया अपना जीवन के से बसर कर रही है फिर मिनुचिडिया सबसे पहले अपनी बड़ी बेटी के घर जाती है बड़ी बेटी मिनुचिडिया को ऐसे अचनक देखकर बहुत ज्यादा खुश हो जाती है अरे ममा आप अचनक से यहाँ पर मुझे आपको देखकर बहुत ज्यादा खुश हुई अरे माजी आप तो बिल्कुल सही समय पर आई हैं ये लीजिए ताजे ताजे फल खाईए और मैं तो कहता हूँ कहां आप उतनी दूर जाएंगी आप बस अपसे हमारे साथ ही रहना शुरू कर दीजिए मामा मुझे ये बहुत ज़्यादा खुश रखती हैं इसलिए मैं बहुत ज़्यादा खुश हूँ मेरी बच्ची मुझे तमें खुश देखकर बहुत ज़्यादा खुशी हुई परन्तु अभी मुझे छोटी से भी मिलने जाना है और मैं अब बहीं जा रही हूँ मा, मैं भी छोटी से काफी दिन से नहीं मिली, चलिए मैं भी आपके साथ ही चलती हूँ फिर वे दोनों जब मीना के पास पहुँचे तो भी बिचारी गर के बाहर बेठी रो रही थी क्या हुआ मेरी बच्ची, तुम ऐसे रो क्यों रही हो, सब कुछ ठीक तो है न मा, मा, मेरे पती बहुत जादा बुरे है, वे मुझे, वे मुझे बहुत जादा मारते हैं, और मेरा बिलकुल ख्याल नहीं रखते तीना बेहन, आप मुझे माफ कर दीजिए, मैंने अपसे बहुत लड़ाये किये हैं, परन्तु आप मुझे अपनी गर्ती का एहसास हो क्या है मैं समझ गई हूँ मेरी बच्ची, तुम बहुत जादा तकलीफ में हो, परन्तु अब मैं तुम्हे यहां नहीं रहने दूगी, चलो मेरे साथ वापिस घर चलो फिर मीनु चिडिया अपनी दोनों बच्चीओं को लेकर अपने घर चली जाती है, क्योंकि वे उन दोनों को दुखी नहीं देखना चाहती थी एक काफी सुन्दर सा जंगल था, उस जंगल में काफी सुन्दर से पक्षी भी रहा करते थे टूनी चिडिया, कालू काउवा, मिठू तोता और बुल बुल, ये सारे पक्षी आपस में बहुत ही प्यार से रहते थे सारे पक्षी टूनी चिडिया की बहुत ही इज़त करते थे, क्योंकि टूनी चिडिया उन सारे पक्षियों में बहुत ही समझदार थी आरे टूनी चिडिया आजकल इस जंगल में दाने की बहुत ही कमी हो रही है हमें कुछ करना होगा हाँ चिडिया बेहन हमें कुछ तो करना ही पड़ेगा मेरे तो दो छोटे छोटे बच्चे भी है मुझे उनको भी दाना खिलाना पड़ता है वरना मेरे बच्चे भूके ही रह जाएंगे आप कुछ करिये अच्छा मेरी दोस्तों तुम लोग चिंता मत करो मैं कुछ करती हूँ हाँ जुडिया बेहन कुछ करो जल्दी हमसे अब बिना खाय नहीं रहा जा रहा है फिर ऐसा कहकर चिडिया अपने घर पर आ जाती है मैं क्या करूँ मेरे सारे दोस्तों ने तो मुझसे ही उमीदे लगाई हुई है अब मुझे ही गुच करना होगा मेरे सारे दोस्त बहुत ही भूके हैं अब मुझे किसी तरह भी उनको दाना लाकर देना होगा पर मैं ऐसा क्या करूँ हाँ एक काम करती हूँ मैं अपनी बेहन कॉमल चिडिया के पास जाती हूँ और उससे जाकर कोई दाना ले आती हूँ उसके जंगल में तो काफी सारा दाना मिलता है वो मेरी जरूर मदद करेगी फिर टूनी चिडिया अपनी बेहन कॉमल चिडिया के पास जाने लगती है फिर टूनी चिडिया अपनी बेहन कॉमल चिडिया के जंगल में आ जाती है अरे अरे टूनी बेहन क्या हुआ इतनी परिशान क्यों लग रही हो और इतने दिनों बार मेरे इस जंगल में आई हो एरे कॉमल बेन अब मैं आपको क्या बताओं हमारे जंगल में दाने की बहुत ही कमिए हो गई है जिसकी वजा से मुझे यहाँ पर आना पड़ा हमारे जंगल के सारे पखशी बहुत ही बूकें है क्या आप मेरी मदद कर सकती हो आप मुझे थोड़ा सा दाना दे दो ताके मैं उन दानों से अपने दोस्तों का पेट भर सकूँ मेरे सारे दोस्तों ने मुझे से ही उमीदे लगाई होई है अगर मैं आज उनको दाना ना दे सकी तो उनके सामने मेरी इज़त खतम हो जाएगी अरे अरे टूनी बेहन तुम परिशान क्यों हो रही हो मेरे पास काफी सारा दाना है मैं तुम्हें थोड़ा सा दाना दे देती हूँ फिर कॉमल चेडिया थोड़ा सा दाना अपनी बेहन टूनी चेडिया को दे देती है और टूनी चेडिया वो दाना खुशी खुशी लेकर अपने जंगल की तरफ चा रही होती है अरी मेरी दोस्तों ये देखो मैं तुम सब के लिए दाना लेकर आई हूँ अब हम सब भूके नहीं रहेंगे चलो आज़ो जल्दी जल्दी और सब मिलकर दाना खाते हैं फिर सारे पकशी खुशी खुशी वो दाना खा कर अपना पेट बढ़ते हैं अगले दिन भी कुछ इसी तरह होता है जंगल में दाना बिलकुल ही खतम हो चुका होता है जिसकी वजह से पकशी बहुत ही भूके होते हैं मैं आज भी दाना ले आती हूँ वیसे भी मेरी बेहन कोमल चडिया के पास काफी सारा दाना है वो मुझे दाना देने से कभी मना नहीं करेगी ऐसा केकर वो चिडिया अपनी बेहन कॉमल चिडिया के पास जाने लगती है फिर टूनी चिडिया अपनी बेहन कॉमल चिडिया के पास आती है अरे कॉमल बेहन माफ करना मैं आज भी आपसे मदद लेने आई हूँ हाँ हाँ क्यों नहीं मेरी बेहन मेरे पास काफी सारा दाना है मैं थोड़ा सा दाना तुम्हें दे देती हूँ फिर टूनी चिडिया अपने घर जाही रही होती है कि वे देखती है कि एक पेर पर एक कबूतर बेटा होता है जो काफी अदास होता है टूनी चिडिया उस कबूतर के पास आती है और कहती है अरे क्या हो गया कबूतर भाईया आप इतना अदास क्यों बेटे हो अरे क्या बताऊ चुडिया बेहन मेरे बीवी बच्चे बहुत ही भूके हैं उनने कुछ दिन से कुछ भी नहीं खाया है मैं उनके लिए दाना ढून रहा हूँ लेकिन मुझे दाना बिल्कुल भी नहीं मिल रहा है इसी वज़ा से मैं बहुत ही उदास हूँ कबूतर की बास सुन कर उस चिडिया के दिल में रहमा जाता है और वे चिडिया वो सारा दाना उस कबूतर को दे देती है और चीडिया बेन मैं तुम्हारा बहुत बहुत शुगर गुजारूं मैं तुम्हारा एसान कभी नहीं बूलूंगा ये दाना तुम्हारा मेरे उपर ओधारे और मैं एक दिन ये सारा दाना तुम्हें वापस कर दूँगा फिर चेडिया उस कबूतर की मदद करकर वहां से चली जाती है फिर चेडिया वहां से जाही रही होती है कि चेडिया को जमीन पर एक पीज़े का टुकड़ा पड़ा हुआ दिखता है चेडिया फौरण उस पीज़े के टुकड़े के पास आ जाती है एरे वाह ये चीज़ तो दिखने में बहुत ही मज़े की लगती है चलो इसको थोड़ा सा खा कर देखती हूँ फिर चड़िया थोड़ा सा पीज़ा खाने लगती है एरे वाह ये चीज़ कितनी मज़ेदार है इसको तो खाने में बहुत ही मज़ा आ रहा है चलो इस चीज़ को मैं अपने घर पर ले जाती हूं और फिर शाम में मैं अपने दोस्तों की दावत रखूंगी इस दावत में मैं ये सारे चीज़ अपने दोस्तों को खिलाऊंगी वो चड़िया वो पीज़ा लेकर अपने घर पर आ जाती है चलो चल्दी से जाती हूँ और अपने दोस्तों को जाकर दावत का के देती हूँ फिर चिडिया अपने दोस्तों के पास आती है और चिडिया बेहन क्या हुआ आज तुम हमारे लिए दाना लेकर नहीं आई अरे दोस्तों मैं आज तुम लोगों के लिए दाने से बढ़कर लेकर आई हूँ मैं तुम लोगों के लिए एक ऐसी चीज लाई हूँ जिसको खाकर तुम लोगों को बहुत ही मज़ा आ जाएगा ऐसा क्या लाई हो तुम चिडिया बेहन मैं तो उस चीज़ को खाने के लिए बहुत ही उतावला हो रहा हूँ हाँ हाँ मेरे दोस्तों शाम को मेरे घर पर तुम सब की दावत है तुम सारे दोस्त मेरे घर पर आ जाना पिर मैं तुम सारे दोस्तों को वो चीज़ खिलाओंगी पार चेनिया बैन वो चीज हम अभी क्यों नहीं खा सकते हमें अभी बहुत भूक लगी है आप हमें अपने घर पर ले जा और वो चीज अभी खिला दो ए रिन दे ही नहीं दोस्तो मुझे अभी किसी काम से बाहर जाना है इसी वज़े से मैं शाम तक वापस आओंगी और फिर शाम को ही हम वो चीज खा सकते है पेख है चडिया बेहन जब हमने एतना इंतार कर लिया तो थोड़ा इंतार और कर लेंगे वे चेडिया अपने काम पर निकल जाती है लेकिन चेडिया को यी बात नहीं पता थी कि चेडिया के घर में जो पीजा रखा है वो शाम तक खराब हो जाएगा शाम होने पर जब सारे पक्षी दावत पर आ जाते हैं तो चेडिया कहती है चेलो दोस्तों मैं तुम लोगों को वो चीज खिलाती हूँ जिसके लिए मैंने तुम लोगों की दावत की है फिर चेडिया वो पीजा उन पक्षियों को देती है और सारे पक्षी मिलकर वो पीजा खाने लगते हैं अरे वा वा चिडिया बेहन ये पीजा तो बहुत ही मज़ेदार था हाँ हाँ चिडिया बेहन इसको खा कर तो बहुत ही मज़ा आ गया फिर शाम होने पर सारे पक्षी अपने अपने गोंसलों में चले जाते हैं फिर जब पक्षी अराम करने के लिए अपने घ्घोंसलों में लेट से हैं तो अचनक उन पक्षियों के पेट में दरत शुरू हो जाता है औरे ये क्या हो गया मेरे पेट में इतना तेज दरत कैसे शुरू हो गया अरे मुझे तो परदाश ही नहीं हो रहा अरे मर गए ये क्या हो गया इतना दरत क्यों शुरू हो गया मेरे पेट में वहीं तोतेगी भी कुछ इसी तरह हालत होती है आरे बाप रे बाप मेरे पेट में इतना तेज दरत कैसे शुरू हो गया अब मैं क्या करूँ आरे मुझे तो लगता है उस चड़िया ने हमें जो पीजा गिलाया है उस पीजे में ही कुछ ऐसा था जिसको खाकर हमारे पेट में दरच शुरू हो गया फिर अगले दिन जब सारे पक्षियों का पेट दरच सही हो जाता है तो सारे पक्षि जमा होकर बात करते हैं आरे भाईयों कल हम सबके अचानक पेट में दरच शुरू कैसे हो गया था हां हां भाईयों मेरे भी बहुत पेट में दरच शुरू हो गया था अरे मुझे तो लगता है कल उस चिडिया ने हमें जो नई चीज खिलाई उस चीज में ही कुछ ऐसा था जिसको खा कर हमारे पेटों में दरश शुरू हो गया आरे मुझे तो लगता है वो चिड़िया में दाना दे दे कर ठक गई है इसलिए उस चिड़िया ने हमारे साथ ऐसा किया हाँ हाँ भाईयो मुझे भी ऐसा ही लगता है तो चलो फिर हम उस चिड़िया के घर पर चलते हैं और चल कर उसकी खबर लेते हैं फिर सारे पक्षी घुस्से में उस चिडिया के घर पर आ जाते हैं अरे चिडिया बैन कल तुमने हमें जो चीज खिलाई थी तुमने उसमें ऐसा क्या मिलाया था जिसको खाकर हमारे पेट में बहुत दर्ट शुरू हो गया था अरे मेरे दोस्तों तुम लोग ये क्या के रहे हो मैं तुम लोगों के खानों में बहला ऐसी वैसी चीज क्यों डालूँगी तुम लोग तो मेरे इतने अच्छी दोस्त हो हाँ चलो चलो सारे भाईयों हम सब चलते हैं और आज के बाद कोई भी इस चुड़िया से बात नहीं करेगा फिर सारे पक्षी गुसा होकर वहाँ से चले जाते हैं अरे ये क्या किये रहे हैं मैंने तो वो चीज़ खाई थी पर मेरे पेट में तो बिलकल भी दरत नहीं हुआ तो फिर इन दोस्तों के पेट में दरत कैसे हो गया फिर अगले जिन जब तोता उड़ता हुआ जा रहा होता है तो तोते को जमीन में एक पनीर पड़ा हुआ दिखता है तोता जट से उस पनीर के पास आ जाता है फिर वहीं पर एक कबूतर भी आ जाता है और कबूतर तोते से कहता है अरे तोते भाई ये जो चीज जमीन पर पड़ी है इसको बिलकुल भी मत खाना क्योंकि ये चीज हमारे लिए साही नहीं है ये चीज तितने दिनों से यहीं पर पड़ी है और ये पड़े पड़े खराब हो गई है अगर हम इसको खाएंगे तो हम मारे पेटों में दरग स्चho हूं जाएगा फिर तोते को समझ में आयाती है कि कल जब उस चिडिया है उनको वह पिजा दिया था यूए शायद रखे रखे-रखे खराब हो गया Θा जिस की वाजह से उस तोते के पेटों में दरग स्चुरू हूं जिरुगे दरग सुरू हो ग और हमने ही उस चड़िया बेहन के साथ इतना गलत किया मेचाने चड़िया बेहन को क्या पता था कि वो चीज रखे रखे खराब हो जाएगी जिसकी वज़ा से उस चीज को खाता ही हमारे पेट में दरश शुरू हो गया था फिर तोता सारे पक्षियों के पास आता है और सारे पक्षियों को वो सारी बात बताने लगता है आरे तोते भाई ये तो हमने चड़िया बेहन के साथ बहुत ही गलत किया चलो चल्दी से जाकर उन चड़िया बेहन से माफी मांग लेते हैं फिर सारे पक्षी उस चडिया से आकर माफी मांग लेते हैं और वो चडिया उन सारे पक्षियों को माव भी कर देती है फिर अगले दिन वे कबोतर चडिया के पास कुछ दाना लेकर आता है और चडिया से कहता है अरत चुडिया बेन, ये लो इसमें कुछ चावल के दाने हैं, मैंने तुमसे कुछ दिनों पहले कुछ दानों का उधार लिया था, ये वो ही उधार वापस करने आया हूँ, तुम ये दाने मेरे से ले लो, इन चावलों के दाने से तुम अपनी जंगल में जाकर फसल लगा जिससे तुम्हारे जंगल में अब दानों की कमी नहीं होगी फिर विचिडिया वो चावल के दाने जमीन में बो देती है कुछ दिनों के बाद फसल पक जाती है जिससे अब उस जंगल में दाने की बिलकुल भी कमी नहीं थी इस कहानी से हमें ये सिक मिलती है कि हमें कभी भी सोचे समझे किसी पर भी इल्जाम नहीं लगाना चाहिए